थोड़ा शर्म कीजिए कम से कम इस हालात में तो ऐसे मत कीजिए बीजेपी वालों और जदिव के लोगों एक तो एमूलेंस बोला जा रहा है कि नहीं है सरकारी एमूलेंस और साथ साथ सौसो एमूलेंस कहां से आ गए अभी जो वहां के सांसद हैं सारन जिला के राजी परताप रोड़ी जी सभी लोग को तो पहले सूप रुभात आज इसलिए लाइब आ रहे हैं कि बहुत शर्म की बात है लोग अभी इस कुरोना महामारी में लोगों का जो हालात है और लोग इस बीमारी से जूज रहे हैं और बीजेपी के सांसद और पुर्म में मंत्री रहे हैं राजी परताप रोड़ी जी उन्होंने पच्चास क्या साथ साथ एम्बुलेंस सुनने में आए सौव एम्बुलेंस वो के बड़ ढग के रखे हुए इस इस इस्तिती में अ Алग्यार के रूप में उन्हें क्यार के रखे हुए हैं की उतिता उक्याण को रहा है भाइए आप क्यों रखे हुए है स्वे Speedman Madras और आप नोर सूद्म्टी मंत्री निधी से आप इतने इंबुलेंस को बैठा के रखे हुए और बिहार की देनी इस्तिती है बिहार बरवाद हो रहा है बिहार की जनता खतम हो रही है और आप जो है इतने एंबुलेंस को रखे हुए है यह बीजेपी की और बीजेपी के मंत्री और मान्य सांसद और विधायक की यह मानसिक्ता है वित्रो बिहार की हालत गंभीर है बिहा कि लोग लाचार हैं और एक बीजेपी के मंत्री साठ साठ एंबुलेंस को जहां आपके रखता है क्या भाई क्यों रखते हैं कि उससे कौन जाएगा उस एंबुलेंस से यह आम जनता के पैसे का पैसों का एंबुलेंस है सरकारी एंबुलेंस है आप क्यों जहां के रखें भाई इस क्रोणा महामारी में तो ऐसे मंत्री ऐसे सांसद महोदय को शर्म आनी चाहिए बीजेपी के तमाम उन मंत्री सांसद को बताओ यह इस्तिती है सारे लोग मर रहे हैं और हम धन्यवाद देना चाहते हैं पप्पुजी को कि उन्होंने जाकर कि इस चीज का उजागर किया यह इस्तिती है और उल्टा सभाल पुछा जा रहा है कि नेतापर्ति पक्च अभी तक क्यों नहीं बाहर निकले हैं अरे शर्म करो बीजेपी के तमाम लोगों यह इस्तिती है आपके संसद और विधायक का एक तो एमूलेंस बोला जा रहा है कि नहीं है सरकारी एमूलेंस और साथ साथ सौसो एमूलेंस कहां से आ गए अभी यह इस्तिती है तो शर्म किजिए अभी भी इस महामारी में जादे कुछ तो हम नहीं बोलेंगे केवल आपका बिहार में और भारत में दोनों जगा आपकी सरकार है कम से कम आपसे निवेदन है अभी आशू आ रहा है हमें आपके इस मंत्री और सांसत को देख करके थोड़ा शर्म कीजिए कम से कम इस हालात में तो ऐसे मत कीजिए बीजैपी वालों और जदिव के लोगों आपकी दोनों जगा सरकार है शर्म आनी चाहिए ये इस्तिती है और पूछते हैं कि भाई नेता परतिपक्ष अभी तक निगले क्यों नहीं है तमाम हम विहार के जनता से अपील करते है कि इनकी मान्सिक्ता को आप लोग देखिए ये करना क्या चाहते है दिखाना क्या चाहते है बीजैपी और जदिव के लोगों डबल इंजन का सरकार चल रहा है और सारे एमूलेंस पंचर पड़ा है इनका चुनाव लड़ने के लिए और चुनाव करवाते हैं इस कुरोना महामारी में कलकता और बिहार और यूपी में पंचायत चुनाव से लेकर के इस्टेट एलेक्शन करवाते हैं यह इस्तिती है इनका और अभी चाहिए घरीब आदमी मर रहा है यह इस्तिती है और इनके मंत्री इंबूलेंस को जहां आपके रखे हुएं जहां आपके रखे हुएं सारण के मानिय सांसद है राजीव परताप रोडिपुर में के अंदर यह मंत्री रहे इनको शर्म आनी चाहिए भाई तो आप सब लोग से यही गुजारिश करते हैं कि इनकी दोहरी निती को आप लोग समझें आप सभी लोग को प्राम नमस्कार करते हैं और आप से निवेदन करते हैं मास्क का इस्तमाल करें और सिनेटाइजर लगाएं घर पे रहें स्वक्ष्थ रहें हम इश्वर से कामना करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद